colors tv के पॉपुलर सीरियल sirf tum में हमें आगे क्या कुछ देखने को मिलेगा, चलिए जानते हैं। हेलो दोस्तों, मैं हूं कोमल और आप अपना चैनल देख रहे हैं Bollywood Spy. वेल, जैसा कि हमने अब तक एपिसोड में देखा है कि ममता और suhani हैं जो एक दूसरे से हाथ मिलाते हैं और कहते हैं कि हम ranveer को कॉलेज भेज कर रहेंगे और वापस से उसका कॉलेज ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है। suhani और ममता दोनों मिलकर प्लान बनाते हैं कि आखिर ranveer कैसे कॉलेज वापसी करे। वेल, शो का नया प्रोमो सामने आ चुका है और हम प्रोमो में देखते हैं कि suhani और ranveer की माँ है जो सीधे प्रिंसिपल ऑफिस पहुंच जाती है, जहां ममता जी कहती हैं कि मेरे बेटे ने ऐसा कौन सा गुनाह किया है मेडिकल काउंसिल के सामने में, और मेरे बेटे ने suhani को किडनैप नहीं किया था। बस एक स्टूडेंट अगर दूसरे स्टूडेंट की हेल्प करता है तो इसमें कौन है जो रेस्टिकेट करता है। वेल, यहाँ पर suhani भी कहती है कि ranveer एक ब्राइट स्टूडेंट है और उसके लिए हमें कुछ करना ही होगा। वेल, यहाँ पर प्रिंसिपल कहते हैं ठीक है, मैं एक बार फिर से मेडिकल काउंसिल से बात करता हूँ और जो होगा बेस्ट ही होगा। वेल, हम दूसरी तरफ देखते हैं कि यहाँ पर वोटिंग्स मिल जाती है और यहाँ पर रेस्टिकेशन भी वापसी ले लिया जाता है। कॉलेज ज्वाइन कर सकता है ranveer, लेकिन सीधे ranveer आता है और कहता है मैं नहीं मानता हूँ इस वोटिंग को, जो मेरा मन करेगा मैं वही करूँगा और मैं इस कॉलेज में वापस नहीं आऊँगा। वेल, ये सुनकर suhani और ममता हैरान होते हैं। अब देखना ये है कि क्या ranveer एक बार फिर से कॉलेज वापसी करता है suhani के चलते या नहीं। क्या suhani वापस से ranveer को कॉलेज लेकर आ पाएगी? जानने के लिए देखना ना भूले sirf tum. टेलीविजन के लेटेस्ट अपडेट्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।